Hello, good morning, welcome to daily current affair MCQ. तो आज है 12 अगस्त 2024 यानी 12 अगस्त 2024। स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। देखो जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये है, कह रहा है नाइन्थ शेड्यूल जो हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में है उसको लेकर के कौन सा आपका ऑप्शन सही है वो बताना है, ठीक है। तो आपके पास 10 सेकंड का टाइम है, प्लीज़ बताओ तो। तो इसका सही आंसर जो है वो हो जाएगा आपका क्या, ए हो जाएगा, ठीक है, यानी ओनली ऑप्शन थ्री जो है आपका स्टेटमेंट वो सही है। थ्री क्या कहता है आपका स्टेटमेंट, तो थ्री आपका स्टेटमेंट कहता है कि law related to land reform ये आपका नाइन्थ शेड्यूल में है, तो ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, केवल फर्स्ट होगा, ठीक है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो ये जो हमारा क्वेश्चन है वो कह रहा है एन फर्टिलाइजर को लेकर कर जो हाल ही में रिसेंटली में न्यूज़ में था, ठीक है, तो इसके लिए कौन सा स्टेटमेंट सही है वो आपको बताना है। तो दस सेकंड का टाइम है, बताइए तो कौन सा आपका सही है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर वन ए हो जाएगा, यानी फर्स्ट ओनली, केवल पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा आपका स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, आपका एन फर्टिलाइजर को लेकर के। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो कह रहा है election to the state assembly को लेकर के कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है वो बताना है। तो दस सेकेंड का टाइम है, प्लीज़ आप लोग बताओ। तो देखो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, यानी नन ऑफ दिस, कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट आपके गलत हैं, तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, नन ऑफ दिस। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो ये है, क्या कह रहा है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, वो देखो ये है, कह रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया को लेकर के कह रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने बैन किया था आपका with respect to denial the bail, ठीक है, तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है बेल को लेकर, बैन ऑफ बेल को लेकर के, ठीक है। तो दस सेकेंड का टाइम है, प्लीज़ बताओ तो। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा आपका सी, यानी ऑल फोर, सारे के सारे स्टेटमेंट सही है। The suspect is unlikely to appear before the court for trial, ये भी सही है आपका। The suspect is flight risk, ये भी सही है। The possibility of trial not beginning to anyone any time soon, ये भी सही है, ठीक है। The suspect is in position to influence the witness, ये भी आपका सही है। जिस इन सब मामलों में क्या होता है कि आपका जो बेल है वो डिनाई कर दिया जाएगा, नहीं आपको बेल नहीं मिलेगा। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन पे कह रहा है ननकाई ट्रॉफ जो है उसको रिगार्डिंग लेकर के कौन सा स्टेटमेंट सही है वो बताना है आपको। क्या कहता है आपका पहला स्टेटमेंट कहता है it is under water subduction zone where the Australian plate collides with Philippines plate, it is located in the South China Sea. दस सेकंड का टाइम है, प्लीज बताओ तो आप। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका डी हो जाएगा। कोई भी स्टेटमेंट सही नहीं है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट गलत है। कैसे गलत है तो देखो क्या कहता है, कह रहा है ननकाई ट्रॉफ जो है अंडर वाटर सबडक्शन जोन है, नियरली 900 किलोमीटर लॉन्ग है ये, ठीक है। यूरेशियन प्लेट कोलाइड्स करता है फिलीपींस सी प्लेट से, ठीक है, ना कि ऑस्ट्रेलियन प्लेट। याद रखिएगा यूरेशियन प्लेट कोलैप्स करता है, कोलाइड्स करता है, ठीक है। उसके बाद बात करता है कि ये accumulate tectonic stress can cause a mega quake, ये स्ट्रेस काउज करता है जिसके कारण क्या होता है, एक मेगा क्वेक होता है। ये जो अभी हाल ही में आपको जापान में ऐसा कहा कह सकते हैं कि ऐसा प्रेडिक्ट किया गया कि एक मेगा क्वेक आने वाला है, ठीक है।
आगे का स्टेटमेंट कहता है it is located near the southern coast of the Japan. ये आपका साउदर्न कोस्ट ऑफ जापान में के नियर बाई में लोकेटेड है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओ तो रखते हैं टुडे, आज तक यहीं रखते हैं इस क्वेश्चन को, सेशन को। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लेना, बाकी पढ़ते लिखते रहो। धन्यवाद, थैंक यू ऑल।